और अब खबरे विस्तार से नागपूर के जरीपट का मेंन मार्केट स्थित एक कपड़ा दुकान में बुद्वार रात पौने 11 बजे भीशन आग लग गई आग लगने का कारण फिलास पश नहीं हो सका है हालकि आग की घटना की वज़े से परिसर में रात को अफरात अफरी का माहल बन गया मिलीद जानकारी कनु सार बुद्वार को सभी व्यापारी अपनी अपनी दुकाने बन कर घर चले गए थे इसके बाद परिसर में नागरिकों ने एक दुकान से दुआ निकलते देखा देखते ही देखते आग ने विशार रूप धारन कर लिया इसके बाद कपड़ा दुकान में आग लगी सूचना मिलने के बाद महानगर पालिका के दमकल युभाग की कुल आठ गाडिया घटना स्तल पर पहुँची दमकल युभाग से मिलित जानकरी क अनुसार सुगत नगर सिविल लाइन्स कॉटन मार्केट कलमना लकडगंश त्रिमूर्तिनगर दमकल की गाड़िया मौके पर पहुँची स्थानियन नागरिकों ने इसकी सूचना दमकल युभाग को दी प्रत्यक्ष दर्शियों के अनुसार मेन मार्केट होने की वज़े से यहां दुकान एक दूसरे से सटी हुई है इसी वज़े से आग पर काबू पाने के लिए दमकल ने ततकाल आठ गाड़िया मौके पर रवाना की क्या गटना हुई है बताई है पर उपन की तो हमने देखा कि आग पूरी खैली हुई थी क्या नाम का दूकान का नाम हमारी दूकान का नाम न्यू सद्गुरु करपाक आर्मेंट है अजय तो अजय वालों ततकाल आए और उन्होंने अपनी सर्विस अच्छी दीए जिसके आजू-वाजू की दुकानों में शती होने बहुत बच गई क्योंकि आजू-वाजू में भी पपड़े की दुकाने हैं और लेकिन वह सही समय पे आने के हैं और उन गाड़ी पाइव गाड़ी किती है थी लगभग पाया सब्सक्राइब की आठ से दर्स गाड़िया आ चुकी थी जिसमें ते एक गड़ी गाड़ी भी थी जो पूरी रात भर यह दुकान पे पूरी आग हो जाने का पांग थी और सब्सक्राइब करते रहे तब्सक्राइब लगभग छे बजें के करीबन वह आग पूरी आग ताबू में आ गई जिससे